मुझे मालूम है कि आप पीटीआई के हैं और आप सिर्फ सेबोटाज कर रहे हैं मुझे।
नहीं नहीं, मैं बाजी आपको सपोर्टाज करने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ, मैं तो आपको कह रहा हूँ गले को क्या हो गया आपके।
वो तकरीरें कर करके थोड़ी कैंपेन रन की है,
लेकिन फायदा कोई नहीं हुआ सर।
मेरे भाई आप तसल्ली रखिए, हमारे शेर अभी जिंदा है।
देख लिए हमने आपके शेरों का असर, कहूटा से लेकर डस्का तक।
वाह
यार ये कमाल है। अच्छा जी, आपका क्या हाल है?
बहुत बहुत शुक्रिया आफ्ताब साहब, आज मुझे बहुत खुशी हुई कि आपने इतने अरसे बाद जो है वो अपने शो में मुझे मदऊ किया, और उससे भी डबल खुशी इस बात की है कि आज आपके शो में ये जो अवाम का जो जम्मे गफीर है, इसकी वजह सिर्फ मेरे अबू जी की मोहब्बत है। उस मोहब्बत की अबू जी की मोहब्बत, और उसमें ये जो है वो आए हैं।
आप क्यों करते हैं ये? हालांकि आप कोई ट्रिगर हैप्पी आदमी नहीं है।
नहीं, ये ट्रिगर नहीं आफ्ताब साहब, ये तो आदत है जो कि नस्ल दर नस्ल से जो है चली आ रही, कभी यूं कभी यूं कभी यूं कभी यूं।
सीधेपन की आदत क्यों नहीं है आपको?
ये अपनी बात कर रहे हैं, इसमें हम शामिल नहीं हैं।
आप बताइए इलेक्शन क्यों हारे हैं आप लोग?
आफ्ताब साहब, मैं आपको एक बात बताती चलूं, जब सिलेक्शन होती है ना तो रिजल्ट्स फिर ऐसे ही आते हैं।
वाह जी वाह, जब ये जीत जे तो इलेक्शन है, जब हार जे तो सिलेक्शन है।
ਬਾਜੀ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਝੂਲੇ ਤੇ ਬਹਿ ਜਾਂਦੀ।
आपके अपने एम एन एस कह रहे हैं कि सियालकोट में धांधली के कोई निशानात, कोई शवाहिद नहीं पाए गए। उसने बाकायदा मुबारकबाद दी है दूसरे कैंडिडेट को।
आपको अब तक समझ आ जानी चाहिए कि वो हमारी पार्टी का नहीं है आफ्ताब।
ओहो, आपके आदमी है मलिक अहमद, आपकी पार्टी के आपके एडवाइजर रह चुके हैं।
हमारे एडवाइजर नहीं रह चुके वो आफ्ताब साहब, वो इनके एडवाइजर रह चुके हैं।
लें जी, ये बात तो साबित हुई कि दोनों के दरमियान जो खलीज थी, अब वो वाइडन हो गई है, जो गैप था वो बहुत बढ़ गया है।
जी जी जी,
नहीं आफ्ताब साहब, ये जो गैप बढ़ा है इसके पीछे कहानी है हसद की, हक तल्फी की और हट धर्मी की। ऐसे ये जो है वो रातों रात जो है वो डिस्प्यूट नहीं पैदा हुआ। और आफ्ताब साहब, इस सूरत हाल पे क्या खूबसूरत जो है वो शेर याद आ गया है कि वक्त करता है परवरिश बरसों, भाई हादसे ऐसे तो नहीं हो जाते।
ये शेर किस तरफ से था?
तो बाजी आप अपनी ज़ात के हिसार से बाहर निकलें, आस पास भी देखें, हम भी आपके मुजाहिद हैं, हमने भी खून जिगर दिया है और हम आपसे कुछ नहीं मांग रहे। वजीर आजम आप ही होंगी, हमें सिर्फ पंजाब चाहिए।
नहीं, पंजाब तुम्हें क्यों दे दें, किस हिसाब से? तुम्हारे अबू जी के?
हमें कुछ करने की जरूरत है। ये क्या हो रही है? ये अल्लाह का फैसला है आफ्ताब। ये खान की जो बाईस साल की ये जो मेहनत है ना, ये रायगा नहीं गई। आज कैसी त्रेड़ पड़ गई।
देख लीजिए भाई, अपनी इस गुफ्तगू का असर देख लीजिए। बाहर वाले हम पर फप्तियां कस रहे हैं।
मैं ये बातें नहीं करना चाहता था बाजी, लेकिन अब जो कैफियत है वो दर्द की है, कर्ब की है,
हाय
हाय हाय।
वरना मैं क्यों करूं ये बातें? अपने घर के किस्से बाहर जो है वो कौन जो है वो बयान करता है। और ताया अब्बू ने मुझे एक जो सियासी दर्स दे रखा है उसमें से एक ये भी है।
वाह
और आप यकीन करें आफ्ताब साहब, मैं ताया अब्बू का गंडा बंद शागिर्द हूँ।
वाह वाह
वाह, क्या सीखा आपने उनसे?
आफ्ताब साहब, रफ़ी को जो वो गाते हैं शायद इस कुर्रे अर्ज़ पे कोई ना गाता हो। वाह वाह वाह, क्या हुआ तेरा वादा, वो कसम वो इरादा, भूलेगा दिल जिस दिन तुम्हें।
वाह वाह, वाह वाह।
तो ये है आफ्ताब साहब, मेरे ताया अब्बू की तरबियत मुझ पे ऐसे ही नहीं, सियासत में मैं ख्वार हो रहा हूँ।
हमजा भाई ਕਾਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ? ਈਜ਼ੀ ਹੋ ਕੇ ਬੈਠੋ।
बड़ी तुम्हें बातें आ गई आफ्ताब साहब, इस जैसे टुच्चे मक्खियों की तरह, नहीं टुच्चे मक्खियों की तरह मेरे आस पास जो है वो भिनभिनाया करते थे, लेकिन मैंने कभी मुंह नहीं लगाया।
ओहो,
आज आज तुझे बहुत बड़ी बातें आ गई हैं। अरे वो वक्त याद करो जब तुम्हारे भाई को थाने से छुड़वाया था मेरे अबू जी ने, भूल गए?
शीरीं मज़ारी से क्वेश्चन। इमरान खान ने सैरो सयाहत पे बहुत जोर दे रखा है, आपकी हुकूमत का एक तुर्रा इम्तियाज़ भी आजकल यही है, लेकिन जो हालात कालाम में नज़र आए, कागान नारान में नज़र आए,
बिल्कुल। शुक्र है।
जी सर,
उससे तो लगता है कि आपने कुछ नहीं किया, कोई प्रीएम्प्ट नहीं किया था। आठ आठ सौ रुपये लीटर तेल बिका है।
आफ्ताब, ये जो कौम है ना, ये भेड़ चाल वाली कौम है। मुझे आप एक बात बताएं कि स्कीम ने कहा था कि सारे एक साथ ही वहां पे चले जाए, भाई बारी बारी करके बंदा जाता है।
और
ये, ये जगह अपने मुल्क के अंदर है, फिक्स्ड है, इसने कहीं भाग नहीं जाना है। बारी बारी जाना, अपनी अपनी बारी का इंतजार करें।
कैसे इंतजार करें, ये हॉलिडे पीरियड है।
बात ये कि बात तो बारी बारी की है ना, अपनी बारी पे जाए।
How pathetic.
ये मैंने सही सुने?
जी जी, आपने जो कहा है वाकई पैथेटिक है कि अपनी अपनी बारी पे जाए। आप इंतजामात क्यों नहीं करती?
कैसे करें इंतजामात, पैसे कहाँ से ले? जीडीपी देखिए हमारी कहाँ पहुंची हुई है।
अच्छा जी, कश्मीर के हवाले से आपके चचा बज़ाहिर यूँ लगता है कि कोई और पॉलिसी फॉलो करना चाहते थे, जैसे उन्होंने कहा आज़ाद कश्मीर में अपनी हुकूमती कारकर्दगी बताते, जो मसाइल थे उनका बर वक्त सद्देबाब करते। इन अदर वर्ड्स उन्होंने पूरी कैंपेन को क्रिटिसाइज़ किया है।
अब आफ्ताब साहब मैं आपको क्या बताऊं, मेरा कहना मुनासिब नहीं है।
मैं बता देती हूँ, इनके अबू जी सिर्फ बातें कर रहे हैं, कैंपेन में एक दफा भी नहीं गए।
ये जो गई हैं ज़बरदस्त तरीके से कैंपेन चलाई इन्होंने।
आफ्ताब साहब आपको पता है जो हालात चल रहे हैं, जिन मुश्किलात का मुझे सामना है, जब मैं उदास होता हूँ मैं कहाँ जाता हूँ?
जनाब, कहाँ जाते हैं?
हेड बल्लोकी जाता हूँ।
हाँ जी।
वहाँ जाके क्या करते हैं?
वहाँ पे मेरा वाटर स्कूटर है, बस स्टार्ट करता हूँ और निकल जाता हूँ। बस आफ्ताब साहब, मैं होता हूँ, पानी होता है और मेरी तन्हाई होती है।
आपकी तन्हाई इस कदर लामुतनाही क्यों है, खत्म क्यों नहीं हो रही?
वैसे ये बड़ी आम बात, ये तन्हाई खत्म क्यों नहीं करते हो?
अरे खाला, पहले तीन दफा की है, अब नहीं होती। मैं क्या?
हमजा भाई ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਸੀ ਪੰਜਾਬ ਸਟੇਡੀਅਮ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਨਹੀਂ?
जी,
ਚਾय ਵੀ ਪੀਤੀ।
हाँ मिले होंगे।
ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਜੁਗਤਾਂ ਵੀ ਕੀਤੀਆਂ ਸੀ।
हाँ की होंगी।
और वापसी पे आपने मुझे पैसे भी दिए।
दिए होंगे।
और फिर मैं अगले दिन आया था।
और मामा ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਵੀ ਕਰ।
यार ये आपने क्या कहा है?
मामा।
हमजा भाई ਤੁਹਾਨੂੰ याद है फिर मैं मॉडल टाउन आया।
यार तुम एक बात बताओ।
हाँ जी।
अपने घर क्यों नहीं रहते? बार बार मेरे पास आते हो, तुम्हारा कोई घर बार नहीं है क्या? मैं आया था, ये था, वो था, हमें अपनी अलग टेंशनें पड़ी हैं, हम इनकी बातें सुने। खबरदार जो अब तुमने एक लफ्ज कहा। बाजी आप भी कुछ बोले, आप मुंह बंद करके बैठी हैं। यही वक्त होता है साथ देने का।
हमजा तसल्ली से बैठिए, ये भाई हैं हमारे।
हमजा भाई ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਫਿਰ ਇੱਕ ਦਫਾ ਸ਼ਾਹਦਰੇ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਈ।
ओ मेरे खुदाया,
मुझे लगता है हमजा भाई का सारा सियासी करियर इसके साथ मुलाकातों में सर्फ हो गया।
ओ बस कर दे, ओ ਤੈਨੂੰ ਖੁਦਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਈ।
ਵਾਹ ਵਾਹ ਬਾਜੀ क्या कहने, ड्रेस का जवाब।
क्या कहने? मेरे साथ मत्था नहीं लगाने, ठीक है? ये बार बार जो हमजा के साथ कर रहे हो।
वैसे ये मल्टी कलर्ड हेयर डाई का क्या राज है?
वाह डॉक्टर साहब, आप मुझे इस बात की बहुत खुशी है कि आप नींद से उठ गई हैं।
अरे आफ्ताब साहब, ये तो यूं ही वक्त ज़ाया हो रहा है। मैं अपनी आवाम से और जो लोग मुझे देख रहे हैं, इस 22 करोड़ आवाम से जो है वो खिताब करना चाहता हूँ।
जी ज़रूर कीजिए कीजिए कीजिए।
मेरी कौम के लोगों, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
ये 22 करोड़ लोग ये सुन लें, ये जो हमारे साथ आज हो रहा है ये ख़त्म हो जाएगा। मेरे अबू जी ने मुझे बचपन में बताया कि बेटा ये मुल्क हमने बड़ी मुश्किलों से हासिल किया है।
अच्छा बैठ जाएं, बैठ के बात करें।
आप चुने बस ख़त्म होने वाली है। आप अपने आप को कभी अकेला मत सम...
अच्छा बैठ के बात करें, बैठ के।
नहीं, मैं अपनी कौम के साथ आफ्ताब मौका ज़ाया हो जाएगा।
मैंने साइन ऑफ करना है।
और मैं बताऊं, मेरे वालिद साहब जब आएंगे, मैं और मेरे वालिद साहब आपकी मुश्किलात हम दूर करेंगे। और मैं बताऊं, करप्शन करप्शन जो है वो ख़त्म की है।
जी ठीक है, थैंक यू, थैंक यू, बस वहां जाए, वहां जाए अपनी सीट पे।
आफ्ताब थोड़ी सी रह गई है।
नहीं नहीं वहां जाए बस।
अबू जी और मैं आपको तरक्की दिलवाएंगे और आपने अपने आप को अकेला नहीं समझना, क्योंकि मैं और अबू जी, अबू जी और मैं अपने आप को।